तो दोस्तों बहुत ही स्पेशल वीडियो, तो सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बोल देना चाहता हूँ यार प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि ऑलरेडी अगर आप देखोगे तो इतना अच्छा मेहनत करने के बाद भी मैंने ऐसा सोचा कि यार फर्स्ट टॉपिक पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया। अगर आप देखोगे फर्स्ट ऑर्डर differential equation के ऊपर बहुत ही अच्छा वन शॉट वीडियो है, और ये वीडियो भी आपको मुझे ऐसा लग रहा है कि सबसे बेस्ट वीडियो मिलेगा, वन शॉट वीडियो है दोस्तों। अगर आप चाहते हो कि कम टाइम में अपनी चीजों को रिवाइज करना तो इस वीडियो का आप हेल्प ले सकते हो। पर इसके पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इस वीडियो के साथ आपको ब्रीफ वाला वीडियो भी एक बार देख लेना चाहिए। ये वीडियो आपको एक क्विक रिवीजन करके दे देगा कि कम टाइम में फटाफट आपका रिवाइज करके दे देगा। तो APPLICATION OF DIFFERENTIAL EQUATIONS, और अगर हो सकता है किसी का कुछ भी नहीं पढ़ के हुआ है सेकंड मतलब इस लेसन का, तो आप क्या कर सकते हो, इस वीडियो को देख के पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन एक ही वीडियो से ले सकते हो। तो याद से वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो के नीचे बहुत अच्छा कमेंट कर देना, जिससे मैं मोटिवेट होकर आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर आते रहूं। और नेक्स्ट आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए, बहुत सारे लोग मैकेनिक्स बोल रहे थे, मैकेनिक्स का भी आप बता दो तो मैं वैसा वीडियो बना दूंगा। अब दोस्तों देखो, सबसे पहला जो टॉपिक है इस लेसन का वो है हमारा दोस्तों कार्टेशियन कोऑर्डिनेट और पोलार कोऑर्डिनेट। देखो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट और पोलार कोऑर्डिनेट, जिसके अंदर जो टॉपिक है दोस्तों वह है ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरीज। तो आपको ये स्टेप्स याद रखने हैं दोस्तों। देखो सबसे पहले अगर आपका वो एक्स वाई के टर्म में है तो आप पहले differentiate with respect to x करो, फिर इसके बाद उसमें से ए का जो भी कांस्टेंट होगा, सपोज यहाँ पे ए है, कभी कभार एम होगा, तो उसके वैल्यू को एलिमिनेट करो। और दोस्तों जहां पे dy by D x है वहां पे आप रिप्लेस करो, उसका dy by D x का उल्टा dx by dy, बस साथ में माइनस है, और उसको वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म से सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करना मैं सिखाऊंगा। अगर सपोज दोस्तों वो आर थीटा के फॉर्म में, मतलब थीटा दिखाई दे रहा है, तो आप उसको विथ रिस्पेक्ट टू थीटा करोगे, इसमें भी कांस्टेंट को एलिमिनेट करोगे। बस यहाँ पे याद रखना, जैसे वहां पे dy by D x का उल्टा dx by dy होता है, साथ में हम माइनस लेते हैं, तो यहाँ पे भी सेम है। देखो यहाँ पे हमने यहाँ पे लिखा, और साथ में हमें क्या लेना है दोस्तों, आर स्क्वायर है, और साथ में क्या है दोस्तों, माइनस है। तो ये चीज का ध्यान रखना है। यहाँ पे बस आर स्क्वायर है, वहां पे दोस्तों कोई आर स्क्वायर नहीं दिखाई दे रहा है, और वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में लिखना है। तो चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीजों को सॉल्व करते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, देखो find the orthogonal trajectories of the family of straight line y equal to m x. तो दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट देना है, और यहाँ पे आप इसे डिफ्रेंशिएट करोगे, differentiate with respect to x. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, dy by d x which is equal to m constant है, x का वैल्यू दोस्तों वन है, तो dy by d x which is equal to क्या है दोस्तों, m। अब यहाँ से आपको m का वैल्यू निकाल लेना है दोस्तों, m which is equal to क्या आएगा दोस्तों, देखो m इस साइड में है तो यहाँ पे m अकेला है, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों y, और यहाँ पे नीचे क्या आएगा दोस्तों x। तो ये हमने m का वैल्यू निकाल दिया। अब जस्ट आप ये वैल्यू को आप क्या करोगे, देखो यहाँ पे dy by D x है, यहाँ पे आपने कांस्टेंट का वैल्यू रखा y by x। अब इसके बाद अपना नेक्स्ट स्टेप क्या था दोस्तों, हमने क्या किया, dy by D x को रिप्लेस किया, तो रिप्लेस dy by d x by minus d x by d y. तो ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों। देखो फास्ट अच्छे तरीके से आप सॉल्व कर लोगे। देखो dy by D x है, देखो ना ये dy by D x है, यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूँ दोस्तों, minus d x by d y, और दोस्तों ये क्या है, वाई बाय एक्स है। जस्ट आप एक्स को यहाँ पे ले लो, ये डी एक्स हो गया, ये वाई को यहाँ पे और ये dy हो गया। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, आप चाहिए तो यहाँ पे वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म अप्लाई करके सम को सॉल्व कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं अप्लाई कर दे रहा हूँ, या तो चाहिए तो आप माइनस से दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, तो माइनस से कर दोगे तो दोस्तों ये प्लस हो जाएगा और ये वाला पार्ट आपका माइनस हो जाएगा, तो कोई तकलीफ नहीं है। अब देखो मैं वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म अप्लाई कर रहा हूँ, तो यहाँ पे हम इंटीग्रेशन लेते हैं, यहाँ पे भी हम इंटीग्रेशन लेते हैं, और जब भी हम वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म अप्लाई करते हैं तो वाई लिखते हैं। और वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म मतलब एक्स वाला एक्स के साथ, जैसे देखो dx है एक्स के साथ है, एक्स dx के साथ है, वाई जो है dy के साथ है, तो इसको हम वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म बोलते हैं। अब दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट सम की ओर और नेक्स्ट सम सॉल्व करते हैं। यस, x का इंटीग्रेशन क्या आएगा दोस्तों, तो आप सभी लोगों को पता है कि एक्स स्क्वायर बाय टू आता है। यस, y का इंटीग्रेशन क्या आएगा दोस्तों, देखो ये y का क्या आएगा दोस्तों, वाई स्क्वायर बाय टू, और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे दोस्तों, यहाँ पे माइनस है और प्लस ये c ऐसे ही रहेगा, कांस्टेंट है। तो दोस्तों अगर मैं नेक्स्ट स्टेप में लूँ तो ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा दोस्तों two plus y square by two which is equal to c. यहाँ पे टू वन टाइम लिखूंगा, x square plus y square which is equal to c, तो x square plus y square which is equal to two c. अब दोस्तों अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे कांस्टेंट चेंज कर सकता हूँ, यहाँ पे देखो टू सी को मैं रिप्लेस करके सी वन का स्क्वायर लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा दोस्तों सी वन का स्क्वायर। तो इनडायरेक्टली ये हमारा सर्कल का इक्वेशन दोस्तों बन गया। तो आप ऐसा भी लिख सकते हो, अदरवाइज आप इतना भी रखते तो भी चलता। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये पूरा का पूरा पार्ट समझ में आ रहा है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। चलते हैं दोस्तों अब नेक्स्ट सम की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन है आर इक्वल टू, हमें इसका ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरीज फाइंड आउट करना है, r equal to a cos theta. अगर आप इसे सॉल्व कर लेते हो तो भाई इस टाइप का कोई भी सम आएगा तो आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। अब देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मुझे पहला स्टेप पता है दोस्तों, differentiate with respect to theta, क्योंकि ये थीटा वाला टर्म है, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों d r by d theta, ये ए रहेगा कॉस का माइनस साइन थीटा। अब दोस्तों देखो ये d r by d theta है, हाँ यहाँ से मैं ए का वैल्यू अगर मैं निकालता हूँ तो a which is equal to क्या आएगा दोस्तों आर अपॉन कॉस थीटा। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों आर अपॉन कॉस थीटा, हमने जस्ट ए का वैल्यू पुट किया माइनस साइन थीटा। अब दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा d r by d theta which is equal to minus r, और यहाँ पे दोस्तों क्या आएगा टेन थीटा। अब दोस्तों अगर मैं ध्यान से अच्छे से चीज़ों को सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो ये देखो ये डी आर है, ये दोस्तों यहाँ पे, हाँ ये होने के बाद दोस्तों और आप इसको भी रिप्लेस कर दो, तो यहाँ पे देखो आप क्या लिखोगे रिप्लेस D R by d theta which is equal to हम क्या रिप्लेस करेंगे, माइनस आर और इसका उल्टा d theta by d r. तो दोस्तों यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, minus r d theta by d r. ये देखो स्टेप्स बस याद रखो, काम हो गया दोस्तों। टेन थीटा, देखो ये माइनस माइनस कैंसिल, एक आर एक आर कैंसिल। तो फाइनली अगर हम देखें तो यहाँ पे आर है, यहाँ पे d theta by d r है, और दोस्तों यहाँ पे क्या है दोस्तों, टेन थीटा है। और अगर मैं लिखूँ तो ये देखो डी थीटा है, यहाँ पे टेन थीटा नीचे आ जाएगा, यहाँ पे दोस्तों डी आर है और ये आर यहाँ पे दोस्तों नीचे आ जाएगा। तो फाइनली अगर मैं यहाँ पे करूँ तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, प्लस सी। यस, अब देखो इसे आप लिख सकते हो वन अपॉन टेन को आप कॉट लिख सकते हो, कॉट थीटा डी थीटा, और यहाँ पे दोस्तों one upon r d r और प्लस सी। अब बहुत ही आसान है आपके लिए आंसर निकालना दोस्तों। कॉट को आप, कॉट का आप अगर मेरे सभी लेक्चर्स को देखे हो, बेसिक लेक्चर्स को देखे हो, मैंने एक वीडियो बनाया है कि how to learn derivative formulas, Giri tutorials, या तो आप Pradeep Giri academy सर्च करोगे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट क्या आएगा दोस्तों, लॉग ऑफ साइन थीटा, और यहाँ पे अगर आप सॉल्व कर रहे हो तो क्या आएगा दोस्तों, लॉग ऑफ आर, जैसे वन अपॉन एक्स का लॉग एक्स तो वैसे इसका। और मैंने बोला कि जब भी ये लॉग लॉग में तो इसको भी आप लॉग ले लो, यहाँ पे लिख दो c belongs to log c, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों देखो ये क्या हो जाएगा, लॉग ऑफ, ये क्या होगा दोस्तों साइन थीटा, ये क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे, या तो चाहिए तो ये सी वन लिख दो, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, जब भी लॉग प्लस होता है तो मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा log log cancel, then sine theta which is equal to r by c one. देखो भाई बहुत ही सिंपल तरीके से हमने पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक। भाई इसके ऊपर भी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आता है। अगर आपने मेरा ये एक सम अगर अच्छे से देख लिया तो लगभग आपको इस टॉपिक के ऊपर बहुत अच्छा नॉलेज आ जाएगा। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप चाहते हो कि इस तरह के और भी एग्जाम्पल्स अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो तो हमारा Pradeep Giri academy का APPLICATION है, वहाँ पे मैं वहाँ पे हमारे बहुत सारे कोर्सेस हैं, आप उसमें से जो भी कोर्स आपको पसंद आता होगा दोस्तों आप ले सकते हो और बहुत अच्छे से नोट्स सब कुछ आपको मिल जाता है और अपने प्रिपरेशन को आप कवर कर सकते हो। वहाँ पे आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिलेंगे, मतलब यहाँ से एग्जाम्पल्स, ये तो वन शॉट वीडियो है, इसके बाद जो कॉमन मेरा यूट्यूब पे वीडियो उससे भी ज़्यादा एग्जाम्पल्स वहाँ पे मिलेंगे, तो आप वहाँ पे जा सकते हो। Pradeep Giri academy है, हाँ, उसका लिंक आपको नीचे दिया हुआ है, तो वहाँ से आप जा सकते हो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे हमेशा याद रखना न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग में बस ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए दोस्तों, d theta by d t which is equal to minus k theta minus theta naught. अब एक चीज यहाँ पे ध्यान रखना, ये सम सॉल्व करते टाइम ये जो थीटा नॉट है ना दोस्तों, ये सराउंडिंग का टेम्परेचर है, कहीं पे भी एयर सराउंडिंग ये सब आया तो वो थीटा नॉट रहेगा। और अगर आपको नहीं समझ में आया तो जो मिनिमम वैल्यूज रहेगा उसको भी आप कंसिडर कर सकते हो। अब जैसे यहाँ पे कोई क्वेश्चन है तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन को मैं देखो ध्यान से पढ़ रहा हूँ, body is originally at 80 degree Celsius. तो दोस्तों देखो मैं यहाँ पे थीटा वन का जो वैल्यू ले रहा हूँ दोस्तों 80 डिग्री सेल्सियस।
cool down to 60 degree, मतलब उसके बाद वो कूल डाउन होके कितना हुआ दोस्तों, 60 डिग्री सेल्सियस इन 20 मिनट्स। कितने मिनट्स में हुआ दोस्तों, 20 मिनट्स। तो यहाँ पे 20 मिनट्स है, तो यहाँ पे दोस्तों स्टार्टिंग में जीरो, ये हमेशा ये फिक्स है हर एक सम में। टेम्परेचर ऑफ द बीइंग, अब देखो एयर बीइंग 40 डिग्री सेल्सियस, और अगर आपको नहीं समझा तो इसमें मिनिमम टेम्परेचर वही है, तो मतलब ये दोस्तों थीटा नॉट है, थीटा नॉट कितना है दोस्तों, 40 डिग्री सेल्सियस। अब दोस्तों आगे क्या बोला है, what will be the temperature of the body after 40 minutes, मतलब हमें क्या करना है आफ्टर 40 मिनट्स, याद रखना यहाँ पे मिनट्स है, यहाँ पे भी मिनट्स है, तो चल जाएगा। इधर अगर यहाँ पे मिनट्स है, वहाँ पे वन आवर लिखा है तो वन आवर मतलब 60 मिनट्स लेना। तो temperature of the body after 40 minutes from the original, मतलब अपने को क्या करना है, इनडायरेक्टली थीटा का वैल्यू निकालना है। तो देखो बहुत ही सिंपल सा सम है। सबसे पहले आप क्या करोगे दोस्तों, जो आपका न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग है वो आप लोगे। तो देखो यहाँ पे d theta by d t which is equal to minus k theta minus theta naught. फिर देखो मैं क्या कर रहा हूँ, डी थीटा, ये देखो थीटा वाला पार्ट यहाँ पे ले ले रहा हूँ और ये माइनस के डी टी, ये हर एक सम में फिक्स है। फिर मैं क्या करूँगा दोस्तों, यहाँ पे जस्ट इंटीग्रेशन अगर आपको लेना है तो इंटीग्रेशन आप ले सकते हो, यस। अब देखो यहाँ पे और चेंजेस कर रहा हूँ, डी थीटा, अब थीटा माइनस ये आपको पता है दोस्तों, ये देखो ना 40 डिग्री है, तो यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं, माइनस के डी टी। अब यहाँ पे देखो मैं वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में चले गया, तो देखो यहाँ पे theta minus 40 degree which is equal to यहाँ पे माइनस के और यहाँ पे दोस्तों डी टी, और जब भी हम वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म लेते हैं तो यहाँ पे प्लस सी लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक सेकंड, यहाँ पे क्या आएगा थीटा माइनस फोर्टी डिग्री, यहाँ पे क्या आएगा माइनस के, ये क्या आएगा दोस्तों टी, और ये क्या है दोस्तों सी। पर यहाँ पे याद रखना अगर यहाँ पे लॉग है तो इस सी को आप क्या लेना दोस्तों, लॉग सी लेना, ये चीज का ध्यान रखना। यहाँ पे आप चाहिए तो सी वन ले लो और यहाँ पे लिख दो C one belong to log C आएगा। समझ में आया आपको? देन इसके बाद यहाँ पे ये चीजें कंप्लीट होने के बाद दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा लॉग, यहाँ पे थीटा माइनस फोर्टी डिग्री, और ये देखो ये पार्ट आप यहाँ पे ले लोगे तो लॉग सी और यहाँ पे माइनस के टी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों लॉग। ये हर एक सम में चाहे कितना भी डिफिकल्ट सम आए आप सॉल्व कर लो, ये बहुत ही बेस्ट स्टेप मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो इस स्टेप के लिए मेरी तारीफ तो होनी चाहिए दोस्तों। देखो लॉग माइनस में है तो हम डिवाइड में लिखते हैं। अब यहाँ तक ये चीजें होने के बाद दोस्तों अब देखो मैं इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट लिख रहा हूँ, यहाँ तक बस यही आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है, इसके बाद वैल्यू पुटअप करना है और फटाफट सम सॉल्व करना है। जैसे अभी समझो मैंने यहाँ पे पहला कंडीशन पुट किया, मैंने देखो लिखा at t equal to zero and theta one which is equal to eighty degree Celsius. तो देखो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ लॉग, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों eighty minus forty upon C और इक्वल टू माइनस के और यहाँ पे जीरो। तो फाइनली अगर मैं सॉल्व करूँ तो ये क्या हो जाएगा लॉग फोर्टी अपॉन सी, ये याद रखना डिग्री है, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों जीरो। हाँ एक चीज का बस ध्यान रखना, एक चीज का ध्यान रखना कि दोस्तों जहाँ पे जीरो है ना तो उसको हम लॉग सी लेंगे, आ, उसको हम जीरो मतलब क्या होता है लॉग वन। तो ये पहले स्टेप पे ये याद रखना, अगर मैं इसको डिवाइड कर रहा हूँ तो ये 40 डिग्री अपॉन सी, और जहाँ पे भी जीरो है वहां पे आपको क्या लेना है लॉग वन। लॉग वन मतलब क्या होता है जीरो। तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप्स है, ये आपको नहीं भूलना है दोस्तों। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे लॉग लॉग कैंसिल हो गया तो 40 upon C which is equal to 1, then C which is equal to 40 degree. देखो भाई ये हो गया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट आपका बहुत ही अच्छे तरीके से हो गया। तो अब आप आगे क्या करोगे, सी का वैल्यू हो गया, अब दूसरा कंडीशन ले लो। अब देखो मैं लिख रहा हूँ at t equal to 20 and theta two which is equal to 60 in equation one, one वाले इक्वेशन में पुट करना है। तो देखो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ लॉग, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों थीटा का वैल्यू कितना है 60 माइनस 40। अब सी का वैल्यू आप पुट कर सकते हो, सी का वैल्यू कितना है दोस्तों 40 और माइनस के, और टी का वैल्यू कितना है दोस्तों 20। तो अगर आप इसे सॉल्व करते हो तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये मुझे लग रहा है 20 हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा दोस्तों 40, और ये क्या हो जाएगा दोस्तों माइनस के, और ये 20। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों लॉग, ये जीरो जीरो कैंसिल, ये टू वन सा, ये टू टू सा, और ये माइनस के और 20। प्लीज़ ध्यान देना, बहुत अच्छे से पूरा का पूरा सम सॉल्व हो जाएगा आपसे। अब देखो मैं ये वाले पार्ट को जानबूझ के यहाँ पे ले रहा हूँ, थोड़ा सा सम लेंथी होता है पर पूरा का पूरा मार्क्स आपको देखे जाता है, ये इसलिए बोल रहा हूँ कि ये सम ध्यान से देखो। अब दोस्तों मैं यहाँ पे के अकेला रख रहा हूँ, ये देखो ये लॉग है, ये वन बाय टू है, ये नंबर यहाँ पे आएगा तो दोस्तों यहाँ पे जाएगा तो ट्वेंटी, और यहाँ पे कुछ नहीं तो वन, और माइनस फॉर्म में रहेगा, ये माइनस भी आएगा, माइनस हम नीचे नहीं लिखते इसलिए ऊपर लिख रहे हैं। तो फाइनली दोस्तों के का वैल्यू आया। अब देखो अब तीसरा उन्होंने जो पूछा है, पहला हमने पुट किया, दूसरा पुट किया, अब तीसरा क्या है दोस्तों एट फोर्टी। देखो दोस्तों at t equal to forty and theta अपने को क्या करना है दोस्तों फाइंड आउट करना है इन इक्वेशन वन, वही है। तो इक्वेशन वन क्या बोलता है दोस्तों, इक्वेशन वन बोल रहा है लॉग थीटा माइनस, देखो क्या बोल रहा है लॉग थीटा, थीटा कितना है दोस्तों नहीं पता है, थीटा माइनस चाहिए तो थीटा थ्री लिख दो या तो थीटा ही रहने दो, कोई दिक्कत नहीं। थीटा माइनस फोर्टी डिग्री अपॉन, मुझे लग रहा है कि सी का वैल्यू फोर्टी है क्योंकि नीचे सी है ना, तो ये हमें पता है फोर्टी डिग्री क्योंकि हमने निकाला है, माइनस के टी। अब यहाँ पे क्या है दोस्तों माइनस के टी, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों लॉग, यहाँ पे theta minus forty degree upon forty. अब देखो भाई के का वैल्यू तो आपको पता है क्या है दोस्तों, minus one by twenty log of one by two, और ये चाहिए तो आप यहाँ पे भी ऐसा ले सकते हो। टी का वैल्यू कितना है दोस्तों, the value of t is forty. अब देखो दोस्तों ट्वेंटी वन सा ट्वेंटी टू सा, इसका कुछ मत करना, ये कर सकते हो। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दोस्तों ये लॉग हो जाएगा, ये थीटा माइनस फोर्टी डिग्री हो जाएगा, ये भी फोर्टी डिग्री है, और यहाँ पे माइनस माइनस प्लस, ये टू आप आगे ले लो, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों log one by two, yes perfect.
दोस्तों अगर आप ये एक सम सॉल्व करते हो तो इसके बाद कोई भी सम आप सॉल्व कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे ये देखो ये लॉग लॉग, हाँ अभी ये देखो लॉग लॉग कैंसिल कब होगा, ये जब टू हटेगा। तो दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा लॉग, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों theta minus forty degree upon यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर्टी डिग्री, और यहाँ पे ये टू रेस टू में जाएगा तो दोस्तों क्या आएगा लॉग वन बाय टू और रेस टू में टू। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये लॉग लॉग कैंसिल हो गया, तो थीटा माइनस यहाँ पे क्या है दोस्तों फोर्टी, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर्टी और यहाँ पे वन बाय फोर। अब दोस्तों यहाँ पे अब देखो अगर मैं इसे कैंसिल करूँ तो ये टेन, तो दोस्तों यहाँ पे एक second, then theta which is equal to कितना है दोस्तों फिफ्टी डिग्री। परफेक्टली भाई जो चाहिए था वो हमें मिल गया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के। कोई भी सम आप सॉल्व करो मजा आ जाएगा, कोई भी सम आप सॉल्व करो दोस्तों मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ आप सॉल्व कर लोगे। और अगर आपको और एक्स्ट्रा सम सॉल्व करना है, इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर पॉसिबल तो आप एप्लीकेशन से भी जुड़ सकते हो, या तो यूट्यूब के मेरे वीडियोस देख लो, और या तो आप लास्ट टाइम पे रिवाइज कर रहे हो तो इनफ है, कोई दिक्कत नहीं है, बट तैयारी इतनी करके जाओ कि कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब दोस्तों देखो ये नेक्स्ट टॉपिक है इलेक्ट्रिक सर्किट वाला, जिसमें हम किरचॉफ्स लॉ अप्लाई करते हैं। तो देखो इसके अंदर मैं आपको इन शॉर्ट बताना चाहता हूँ कि ये टेबल आपको पूरा का पूरा याद करने की जरूरत नहीं है, बस याद रखो भाई इंडक्टेंस मतलब एल होता है, रेजिस्टेंस मतलब आर तो आपको पता होगा, और इसका आपको यूनिट पता होना चाहिए, ये ओहम है, इसका यूनिट हेनरी है जिसे हम कैपिटल एस से डिनोट करते हैं, और कैपेसिटेंस को हम सी से बोलते हैं, और यहाँ पे फैरेड दिखाई दे रहा है। तो ये थोड़ी बहुत चीजें पता होनी चाहिए। और इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स यहाँ पे देखो वोल्ट, और सभी का आपको ये नोटेशन पता होना चाहिए, सिंबल पता होना चाहिए। देखो इसको हम इससे रेजिस्टेंस तो आपको पता होगा, कैपेसिटेंस भी आपको पता होगा, बस इससे ज्यादा अगर आपको कुछ पता रखने की जरूरत नहीं है दोस्तों। देखो यहाँ पे कुछ चीजें याद रखो, voltage drop across resistance, resistance पे वोल्टेज ड्रॉप्स को हम आर आई कंसीडर करते हैं, यहाँ पे आर स्मॉल आई लिखते हैं, मैं हमेशा आर कैपिटल आई लिखता हूँ। Voltage drop across the L को हम हमेशा क्या लेते हैं दोस्तों, L D I by D T, ये हमेशा याद रखना। और सी को हम क्यू बाय सी लेते हैं। एटलीस्ट आप इसके अंदर किरचॉफ्स लॉ जो है वो आपको अभी पढ़ने की भी जरूरत नहीं, यहाँ पे समझो। देखो दो तरह के सर्किट आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, एक आरसी सर्किट, दूसरा एल आर। आर के अंदर दोस्तों क्या आएगा, आरसी में क्या आएगा, कैपेसिटर रहेगा और क्या रहेगा वहां पे रेजिस्टेंस रहेगा। तो देखो यहाँ पे कैपेसिटर का सिंबल है, रेजिस्टेंस का सिंबल है। आर मैंने पीछे पढ़ा है कि वोल्टेज ड्रॉप्स अक्रॉस आर क्या होगा, आर आई होगा। बाद में सी पे क्या होगा दोस्तों, क्यू बाय सी होगा और इक्वल टू क्या होगा दोस्तों, ई होगा। अब यहाँ पे हमेशा याद रखना कि जब भी आर और सी रहे तो आई की जगह पे आपको D Q by D T put करना, ये हमेशा याद रखना, यहाँ गलती मत करना। कहीं पे भी अगर ये वाला सर्किट आया तो आई की जगह पुट करना है और फिर पूरे इक्वेशन को आप आर से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे भी दोस्तों आर आएगा। तो इस तरह से ये आपका पूरा का पूरा इक्वेशन हो जाएगा, लीनियर differential equation. अब देखो यहाँ पे आर एल सर्किट है तो आपने एल लिया, एल का आपने क्या लिखा, L D I by D T, आपने जो पीछे पढ़ा है देखो यहाँ पे और सेम यहाँ पे आपको आ रहा है। हाँ, अब जब एल वाला सर्किट रहेगा तो उसमें आर, आर के बाद जो आई है वहां पे आपको वैल्यू नहीं पुट करना है, जैसे आपने यहाँ पे पुट किया सेम ऐसे ही आपको सॉल्व करना है, पूरे इक्वेशन को एल से डिनोट करना है। अब दोस्तों देखो यहाँ पे कुछ फॉर्मुलेज हैं, इसमें से ये वाले दो फॉर्मुलेज तो एटलीस्ट आपको पता होने चाहिए और बाकी तो आप आराम से सॉल्व कर लोगे। चलते हैं दोस्तों सम सॉल्व करने। देखो ये जो सम है रेजिस्टेंस ऑफ हंड्रेड ओहम, तो सबसे पहले आपको पता चल गया यार रेजिस्टेंस कितना दिया है, हंड्रेड ओहम। अब यहाँ पे इंडक्टेंस दिया है, इंडक्टेंस को हम एल से डिनोट करते हैं दोस्तों 0.5 हेनरी मतलब capital H, connected in series a battery of, देखो यहाँ पे हमें ई का वैल्यू दिया है दोस्तों 20 वोल्ट, और दोस्तों हमें क्या दिया है, find the current in a circuit, हमें क्या करना है दोस्तों आई। अब मैं तो चाहता हूँ कि इस टॉपिक के ऊपर, पर आप वन शॉट वीडियो देख रहे हो तो यहाँ पे आइडिया एक आपको आ जाएगा, पर इस टॉपिक के ऊपर आपको मैक्सिमम सम सॉल्व करना चाहिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है। अब देखो यहाँ पे आप डायग्राम भी बना सकते हो, अगर नहीं बनाना तो समझ में आ रहा है आर एल सर्किट है, तो एल हम क्या लिखते हैं दोस्तों, एल यहाँ पे क्या लिखते हैं दोस्तों, D I by D T. देखो यहाँ पे देखो पीछे भी हमने किया है, ये देखो यहाँ देखो L D I by D T दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, इसके बाद हम यहाँ पे क्या लेंगे, एल हो गया, यहाँ पे आर आई लेंगे और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों ई। पूरे इक्वेशन को अगर आप एल से मल्टीप्लाई करोगे तो एल से डिवाइड करोगे तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, आर बाय एल आई और ये ई बाय एल। अब यहाँ तक की चीजें होने के बाद दोस्तों आप क्या करोगे, D I by D T which is equal to R का वैल्यू दोस्तों हमें दिया है हंड्रेड है, एल का वैल्यू दिया है दोस्तों जीरो पॉइंट फाइव है, यहाँ पे ई का वैल्यू है दोस्तों ट्वेंटी और ये भी कितना है दोस्तों जीरो पॉइंट फाइव। अब आपके पास दोस्तों कैल्सी, अगर आपने first order linear differential equation अच्छे से सॉल्व किया तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा दोस्तों। ये देखो क्योंकि वहां पे ये वाला कॉन्सेप्ट वहां का ही कॉन्सेप्ट है। अब देखो दोस्तों अगर आप हंड्रेड को जीरो पॉइंट फाइव से डिवाइड कर रहे हो कैल्सी में तो टू हंड्रेड आता है, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों two hundred I which is equal to, अगर आप यहाँ पे ट्वेंटी को डिवाइड कर रहे हो जीरो पॉइंट फाइव से तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे कितना आ रहा है फोर्टी। अब यहाँ पे अगर मैं चीज़ों को लिखने की कोशिश करूँ तो ये एक तरह से मेरा पूरा का पूरा इक्वेशन बन गया। अब यहाँ पे आपको पता है जो हम इक्वेशन लिखते हैं ये वाला जो वैल्यू है इसको हम पी लेते हैं, ये हमेशा याद रखना, और ये वाले वैल्यू को हम क्यू लेते हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पे आप पी और क्यू लेने के बाद आपको इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स निकालना होता है। ये अब मैं लीनियर differential equation की तरह सम सॉल्व कर रहा हूँ, तो ई रेस टू यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों पी, यहाँ पे डी एक्स डी वाई किसके ऊपर डिपेंड करता है, यहाँ पे डी टी है तो यहाँ पे डी टी आएगा, तो ई रेस टू यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों टू हंड्रेड, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों डी टी। तो finally integrating factors which is equal to E raise to यहाँ पे क्या आएगा टू हंड्रेड टी, तो ये आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स हो गया। अब आप क्या करोगे दोस्तों, ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स होने के बाद आप क्या करोगे, मेन सॉल्यूशन निकालोगे। जनरल सॉल्यूशन का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, यहाँ पे जनरल सॉल्यूशन जब भी हम निकालते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आई है तो यहाँ पे हम आई लिखेंगे into integrating factors equal to integration of Q into integrating factors, यहाँ पे डी वाई डी एक्स किसके ऊपर डिपेंड है, डी टी है, और यहाँ पे प्लस सी है। अब देखो दोस्तों हम धीरे धीरे अपने डेस्टिनेशन की ओर बढ़ रहे हैं। यहाँ से पूरा का पूरा सम लेसन नंबर फर्स्ट है, आई ऐसे ही रहेगा दोस्तों। यहाँ पे I F का जो वैल्यू है दोस्तों, I F का वैल्यू कितना है दोस्तों, E raise to two hundred T.
यहाँ पे दोस्तों इंटीग्रेशन है, क्यू का वैल्यू कितना है दोस्तों 40 है और I F का वैल्यू कितना है दोस्तों e raise to two hundred T और यहाँ पे क्या है दोस्तों डी टी है और यहाँ पे क्या है दोस्तों प्लस सी। अगर मैं इसे सॉल्व कर रहा हूँ तो देखो e raise to two hundred T है, यहाँ पे ये 40 e raise to two hundred T का बस इंटीग्रेशन इसका लूंगा, 40 तो बाहर आ गया, टी के आगे जो नंबर होता है उससे भी हम डिवाइड करते हैं और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों प्लस सी। जैसे ही आप इंटीग्रेशन अप्लाई करोगे टी हट जाएगा। अब दोस्तों ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद अब आपको क्या करना चाहिए दोस्तों, देखो यहाँ पे अगर आप डिवाइड कर रहे हो तो ये देखो ये जीरो जीरो फोर फाइव तो यहाँ पे I e raise to sorry I e raise to two hundred T, यहाँ पे क्या होगा दोस्तों e raise to two hundred T divide by five plus C. अब दोस्तों यहाँ पे सबसे मेन हो जाता है कि यार अपने को वैल्यू निकालना है सी का, पर उसके पहले आप ये जो यहाँ से बस अकेला आए रहना चाहिए तो पूरे इक्वेशन को e raise to two hundred से डिवाइड करोगे, यहाँ पे डिवाइड करोगे तो कैंसिल हो जाएगा, e raise to two hundred T divide by five, यहाँ पे e hundred two raise to T plus यहाँ पे सी रेस टू, यहाँ पे भी आप डिवाइड करोगे, वैसे आप यहाँ भी करोगे तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये देखो ये वाला कैंसिल और ये कैंसिल और ये I equal to क्या हो जाएगा दोस्तों one upon five plus C और ये रेस टू में चले जाएगा तो माइनस टू हंड्रेड टी हो जाएगा। तो मोस्टली ये हमारा ई का इक्वेशन है, आई का इक्वेशन है, करंट का इक्वेशन। बट एक चीज का ध्यान रखना है दोस्तों, जो आपका करंट का इक्वेशन है उसके अंदर आप देख रहे हो तो सी आ रहा है, सी नहीं रहना चाहिए दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, पुट करेंगे सी का वैल्यू निकालने के लिए I equal to zero और टी इक्वल टू क्या आएगा जीरो, मतलब टी इक्वल टू जीरो पे I equal to zero, ये पहले लिख देना। तो देखो यहाँ पे जीरो है, वन बाय फाइव है, यहाँ पे सी है, ई रेस टू जीरो मतलब वन होगा, तो यहाँ पे क्या आएगा one by five plus C, तो C equal to minus one by five. अब देखो ये जो सी का वैल्यू मिला है इसको आपको इस इक्वेशन में पुट करना है, तो I equal to one by five minus one by five e raise to minus two hundred T. तो अगर मैं लिखूँ तो वन बाय फाइव बाहर आएगा और यहाँ पे दोस्तों क्या आएगा one minus e raise to minus two hundred T. तो देखो बहुत ही परफेक्ट तरीके से हमने पूरा का पूरा आंसर निकाल दिया, कोई तकलीफ नहीं हुआ। उम्मीद कर रहा हूँ कि पूरा का पूरा पार्ट समझा होगा। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट की ओर, नेक्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं। चलते हैं दोस्तों अब आगे के नेक्स्ट मेथड रेक्टिलिनियर मोशन। देखो रेक्टिलिनियर मोशन में ये वन शॉट वीडियो तो इसलिए आपको एक बेसिक ये पता होना चाहिए, एक या दो फॉर्मूले हम यूज करेंगे। जब भी दोस्तों जहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू टाइम दिखाई दे तो हमेशा एक ही जगह पे आपको डीबी बाई डी टी लेना है। बट दोस्तों जब भी आपको विथ रिस्पेक्ट टू यहाँ पे एक्स दिखाई दे तो डिस्प्लेसमेंट से रिलेटेड, अगर डिस्टेंस से रिलेटेड कुछ भी है तो आपको एक ही जगह पे ये फॉर्मूला लेना है। कैसे आया क्या आया वो ब्रीफ लेक्चर है उसमें आप देख सकते हो। बट याद अभी देखो अगर लास्ट टाइम पे देख रहे हो तो आप डायरेक्ट याद कर लो। देखो dB by D X into V है और यहाँ पे डीबी बाई डी टी है। अब दोस्तों यहाँ पे मोशन कौन से डायरेक्शन में वो आपके उसके अकॉर्डिंग आपको ये लेना है। जैसे मोशन अगर सपोज अपवर्ड है तो आपको माइनस एम जी, भाई ऊपर जा रहा है तो अगेंस्ट ग्रेविटी जा रहा है तो इसलिए माइनस एम जी है और ये रेजिस्टेंस फोर्स है।
डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है तो टुवर्ड्स ग्रेविटी जा रहा है, इसलिए एम जी प्लस में है और साथ में एक रेजिस्टेंस फोर्स उसको रोकने की कोशिश करेगा। तो ये आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए। चलते हैं दोस्तों सम की ओर, और अगर आप ये एक सम सॉल्व करते हो तो लगभग इस टॉपिक में आइडिया आ जाएगा। Body of mass M falling from a rest, fall हो रहा है डाउन, दिखाई दे रहा है, फॉल हो रहा है फ्रॉम रेस्ट, सब्जेक्टेड, अब देखो यहाँ पे subjected to the force of gravity and air resistance. देखो अब देखो यहाँ पे force which is equal to, अब देखो फॉल हो रहा है तो यहाँ पे क्या आएगा एम जी और यहाँ पे माइनस रेजिस्टेंस फोर्स आएगा, तो यहाँ पे F which is equal to, yes F का वैल्यू भी आपको पता है, एफ इक्वल टू क्या होता है दोस्तों एम ए, और यहाँ पे एम जी इक्वल टू दोस्तों हमें दिया है, एम जी इक्वल टू क्या लेना है अपने को, के स्क्वायर लेना है, तो यहाँ पे हमने के स्क्वायर लिया minus R F. Resistance force क्या है दोस्तों, देखो यहाँ पे air resistance proportional to the square of the velocity, मतलब यहाँ पे डायरेक्ट उन्होंने दिया है के we square, जो हमें उन्होंने रेजिस्टेंस फोर्स कभी कभी नहीं देते हैं या देते हैं तो आपको जैसा दिया वैसा लेना है। अब यहाँ पे मेन है कि सर ए का वैल्यू क्या ले, तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से क्वेश्चन में देखोगे तो एक्स दिखाई दे रहा है। अब एक्स दिखाई दे रहा है तो इस इक्वेशन में एक्स किसमें है दोस्तों ये, तो मतलब अपने को क्या लेना है v d v by d x. तो यहाँ पे हम एम लेंगे, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वी और यहाँ पे d v by d x. अगर वो टी होता तो हम टी वाला लेते हैं। अब देखो के बाहर ले ले रहा हूँ, ए स्क्वायर और यहाँ पे क्या है दोस्तों we square. अब यहाँ पे देखो ये वी है, ये डी वी है, यहाँ पे दोस्तों ए स्क्वायर है माइनस we square है, यहाँ पे दोस्तों के है और डी एक्स है और यहाँ पे दोस्तों एम है। तो देखो एम यहाँ पे मैंने नीचे ले दिया। देखो ये अरेंजमेंट मैंने वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म की तरह किया, तो देखो यहाँ पे जस्ट इंटीग्रेशन ले रहा हूँ, यहाँ पे प्लस सी। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों नीचे वाले पार्ट का विथ रिस्पेक्ट टू we है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो we square का जो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आता है टू एक्स, तो ऐसे we square का टू भी आएगा पर माइनस फॉर्म में, तो यहाँ पे टू नहीं है, तो दोस्तों देखो माइनस टू ले रहा हूँ और वन अपॉन माइनस टू से बैलेंस कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप डायरेक्ट आंसर की बात करते हो तो दोस्तों कभी भी कोई भी फंक्शन है उसका ऊपर डेरिवेटिव तो आप डायरेक्ट देखो वन अपॉन ये तो ऐसे ही रहेगा और यहाँ पे हम डायरेक्ट इसका डेरिवेटिव ले सकते हैं दोस्तों। देखो ये फंक्शन है उसका ऊपर डेरिवेटिव तो लॉग ऑफ डिनोमिनेटर हम ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे देखो ये के बाय एम ऐसे ही रहेगा और यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है तो दोस्तों यहाँ पे एक्स आएगा और प्लस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों सी। अब यहाँ तक का पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद अब अपने को क्या करना चाहिए दोस्तों, थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है और सम को सॉल्व करने की कोशिश करना है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये देखो ये पूरा का पूरा पार्ट है। अब यहाँ पे आप अगर देखोगे तो यहाँ पे अगर समझो एक्स का वैल्यू जीरो है तो उस टाइम पे अपना v का वैल्यू क्या आएगा दोस्तों, जीरो आएगा। देखो ना यहाँ पे बोला है कि फॉलिंग फ्रॉम रेस्ट, रेस्ट अगर इनिशियली अगर x का वैल्यू जीरो है तो उस टाइम पे हमारा वेलोसिटी भी क्या आएगा दोस्तों, जीरो आएगा। तो अगर मैं यहाँ पे पुट करूँ तो वन बाय टू, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों लॉग, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों ए स्क्वायर we square, और यहाँ पे अगर मैं ध्यान से देखूँ तो दोस्तों यहाँ पे देखो x का वैल्यू जीरो है तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे v भी जीरो आएगा दोस्तों, ये भी जीरो है, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों c, तो यहाँ पे क्या आएगा minus one by two log a square c.
तो दोस्तों ये सी का वैल्यू है, जस्ट ये इक्वेशन नंबर वन में आप पुट करो, इक्वेशन नंबर वन में पुट करोगे तो दोस्तों minus one by two log है, ए स्क्वायर है माइनस बी स्क्वायर है, के एक्स है बाय एम है, और प्लस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों minus one by two log A square. Finally ये वाला पार्ट यहाँ पे आएगा तो प्लस होगा, तो देखो one by two log A square और ये वाला पार्ट है one by two log A square minus B square और यहाँ पे क्या है दोस्तों के एक्स बाय एम। प्लीज ध्यान देने की जरूरत है दोनों में से। अब देखो आपको प्रूफ क्या करना है उसके हिसाब से जाना है, तो दोनों में से अगर मैं वन बाय टू बाहर लेता हूँ तो अंदर क्या आएगा दोस्तों ए स्क्वायर माइनस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों log A square minus B square और यहाँ पे क्या है दोस्तों के एक्स बाय एम। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको एक देखो ये टू जो है वो के एक्स के टाइम में, तो टू मैं यहाँ पे भेज सकता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा टू के एक्स बाय एम। अब थोड़ा थोड़ा मेरा ये प्रूफ आ गया है। अब देखो ये आपको लॉग की प्रॉपर्टी पता है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे लॉग लेंगे और यहाँ पे दोस्तों ए स्क्वायर रहेगा और यहाँ पे ये वाला पार्ट डिवाइड में रहेगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अपना प्रूफ आ गया है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीके से फटाफट आप सॉल्व कर सकते हो, दोस्त जस्ट बेसिक आइडिया होना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो दोस्तों आप देखो ये लास्ट है हीट फ्लो। अगर आप हीट फ्लो देखो हमेशा एग्जाम में रहा है कि हीट फ्लो और न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग जो है वो हमेशा हीट फ्लो अगर समझो इस क्वेश्चन में आ रहा है तो वो दूसरे ऑप्शन में आता है, तो इसलिए मैंने इस वाले पार्ट में हीट फ्लो नहीं लिया, पर हीट फ्लो भी बहुत सिंपल सा टॉपिक है। एटलीस्ट आप मेरे वीडियो से एक सम देख लेना हीट फ्लो का, सेम टू सेम टॉपिक है जैसा न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग है, बट यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस है, थोड़ा बहुत यहाँ पे चेंजेस रहेगा, तो ये आपको एक सम देख लेना है। तो इसलिए मैंने ये बाकी के पूरे के पूरे टॉपिक्स यहाँ पे कवर किए। तो जितने भी टॉपिक्स हैं, क्योंकि आपको ऑप्शंस भी आते हैं तो उसके अकॉर्डिंग, पर मैं बोल रहा हूँ कि हीट फ्लो आपको देख के जाना चाहिए। एक sum heat flow Pradeep Giri academy search करो, फटाक से देख लो। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपने डिमांड किया और उसके अकॉर्डिंग मैंने वीडियो ला दिया। अब आपको कौन सा वीडियो चाहिए तो आप मुझे बता सकते हो। लेसन नंबर फर्स्ट का मैंने पूरा का पूरा वन शॉट बना दिया और अपना चैनल दोस्तों टू हंड्रेड के के पास पहुंचने वाला है, तो बहुत सारी चीज़ें हम फ्री में भी आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें से एक पार्ट ये है। तो प्लीज़ यार लास्ट में जाते टाइम चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ और वीडियो को लाइक करके जाओ और नीचे कमेंट करके जाओ। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।